नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
डुमरी उपचुनाव जीत से जोश में Cm Hemant बोले, यह आगाज है 2024 का। Jharkhand के डुमरी में पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन के बाद उपचुनाव में बेबी देवी जीत गई हैं। उन्होंने आजसू नेता और एनडीए की उम्मीदवार यशोदा देवी को मात दी है। बता दें, यहाँ 5 सितंबर को उपचुनाव के तहत मतदान कराए गए थे। बेबी देवी दिवंगत जगरनाथ महतो की पत्नी हैं। Cm Hemant सोरेन ने एक्स पर लिखा, आज डुमरी उपचुनाव की प्रचंड जीत के लिए डुमरी विधानसभा की जनता और गठबंधन के समस्त नेताओं और कार्यकर्ताओं को अनेकों अनेक धन्यवाद, आभार और जोहार। डुमरी की यह प्रचंड जीत आगाज है 2024 का। जनता ने ठान लिया है कि Jharkhand में सिर्फ जनतंत्र चलेगा, धनतंत्र नहीं। यहाँ सिर्फ और सिर्फ झारखंडियों की सरकार चलेगी। भाजपा और आजसू के छत और अहंकार का अब Jharkhand से सुपड़ा साफ होना तय है। बता दें, सीएम ने आगे लिखा, आज डुमरी उपचुनाव में झामुमो प्रत्याशी स्वर्गीय टाइगर जगरनाथ महतो जी की धर्मपत्नी आदरणीय भाभी माँ श्रीमती बेबी देवी जी को अपना स्नेह देने के लिए डुमरी विधानसभा की जनता को मैं पुनः अनेकों अनेक धन्यवाद और आभार करता हूँ। स्वर्गीय टाइगर जगन्नाथ दा के सपनों और अधूरे कार्यों को पूरा करने का काम करेंगी यह झारखंडी सरकार। हमने बनाया है, हम ही संवारेंगे। स्वर्गीय टाइगर जगन्नाथ महतो अमर रहे। जय Jharkhand. बता दें कि बेबी देवी ने आजसू पार्टी के उम्मीदवार यशोदा देवी को सत्रह हजार से अधिक मतों से हरा कर जीत हासिल की है। डुमरी विधानसभा में दूसरी बार महिला बनी विधायक। डुमरी विधानसभा सीट पर यह पहला मौका है जब इस बार हुए उपचुनाव में कोई महिला को विधायक बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। उस उपचुनाव में पहली बार दो प्रमुख दलों से दो महिला प्रत्याशी चुनावी दंगल में आमने सामने थी। इसमें इंडिया समर्थित झामुमो की बेबी देवी ने एनडीए प्रत्याशी यशोदा देवी को सत्रह हजार एक सौ छप्पन वोट के अंतर से पराजित किया है। मालूम हो कि वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में बेरमो विधानसभा से नावाडीह प्रखंड को काटकर डुमरी विधानसभा में शामिल कर नए विधानसभा का सृजन किया गया था। वहीं उन्नीस सौ बहत्तर में इस सीट से कांग्रेस के मुरली भगत चुनाव जीतकर विधायक बने थे। Jharkhand में बयालीस लाख निरक्षर, पुरुषों से दोगुनी महिलाएँ। Jharkhand को वर्ष 2027 तक पूर्ण साक्षर राज्य बनाने का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए अभियान भी शुरू कर दिया गया है। शिक्षा विभाग द्वारा तैयार पिछली रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand में वर्तमान में कुल बयालीस लाख सत्ताईस हजार नौ सौ बयालीस लोग निरक्षर हैं। इसमें से सत्रह लाख लोगों को इस वर्ष साक्षर बनाने का लक्ष्य रखा गया है। इसके बाद निरक्षर रह गए पच्चीस लाख लोगों को वर्ष 2026 तक साक्षर बनाया जाएगा।
बाबूलाल मरांडी ने मतदाताओं का जताया आभार, बोले चुनाव हारे हैं मैदान नहीं। डुमरी विधानसभा उपचुनाव के परिणाम को लेकर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने क्षेत्र के मतदाताओं को सहयोग के लिए आभार जताया। कहा, यह परिणाम हेमंत सरकार की हार और तुष्टिकरण की जीत है। साथ ही कहा कि चुनाव हारे हैं मैदान नहीं। बाबूलाल मरांडी ने हेमंत सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि डुमरी उपचुनाव के नतीजे ने यह साबित कर दिया है कि जनता हेमंत सरकार के खिलाफ गोलबंद हो चुकी है। कहा कि चुनाव परिणाम से स्पष्ट है कि यह हेमंत सरकार की पराजय और तुष्टिकरण की जीत है। उन्होंने बीजेपी के सभी कार्यकर्ताओं का आभार प्रकट करते हुए कहा है कि उनके परिश्रम और प्रयास के कारण ही एनडीए प्रत्याशी को 2019 के चुनाव से ज़्यादा वोट प्राप्त हुए हैं। लंबे अंतराल के बाद Jharkhand राज्य अल्पसंख्यक आयोग का गठन। लंबे अंतराल के बाद आखिरकार सरकार ने Jharkhand राज्य अल्पसंख्यक आयोग का गठन कर दिया है। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग की ओर से शुक्रवार को अल्पसंख्यक आयोग को पुनर्गठन करने की सूचना भी जारी कर दी गई है। झामुमो के हिदायतुल्लाह खान को अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष, Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अनुशासन कमेटी के सदस्य शमशेर आलम और कांग्रेस नेता ज्योति सिंह मथारू को उपाध्यक्ष बनाया गया है। 10 सितंबर को लालू यादव राबड़ी संग आएंगे देवघर। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव 10 सितंबर को देवघर आएंगे। उनके साथ पत्नी राबड़ी देवी और बिहार के वर्तमान डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भी मौजूद रहेंगे। पार्टी के अनुसार लालू प्रसाद की देवघर यात्रा पूरी तरह से धार्मिक यात्रा है। लालू प्रसाद यादव देवघर में परिवार के साथ बाबा बैद्यनाथ की पूजा करेंगे। बता दें, राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद, बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी और बिहार के वर्तमान उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव 10 सितंबर रविवार को देवघर आएंगे। डुमरी उपचुनाव में हार की समीक्षा करेगा आजसू। आजसू पार्टी डुमरी उपचुनाव में मिली हार की समीक्षा करेगी। यह बात आजसू के केंद्रीय प्रवक्ता सह महासचिव देवशरण भगत ने कही है। उन्होंने कहा है कि डुमरी उपचुनाव में झामुमो की जीत हेमंत सरकार के कामकाज पर जनता की मुहर नहीं है, बल्कि डुमरी में स्थानीय प्रशासन ने झामुमो के कार्यकर्ता के रूप में काम किया है। बता दें, डुमरी विधानसभा उपचुनाव में पराजित होने के बाद आजसू पार्टी के केंद्रीय प्रवक्ता और महासचिव देवशरण भगत ने कहा है कि आजसू पार्टी अपने लक्ष्य को पाने में विफल रही है और जल्द ही हार की समीक्षा की जाएगी। पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में संवाददाता सम्मेलन आयोजित कर झामुमो प्रत्याशी बेबी देवी को जीत के लिए बधाई देने के साथ साथ देवशरण भगत ने कहा है कि झामुमो की जीत हेमंत सोरेन सरकार के कामकाज पर जनता की मुहर नहीं है। उन्होंने कहा है कि झामुमो की जीत डुमरी में प्रशासन की झामुमो कार्यकर्ता के रूप में काम करने की जीत है, धन बल की जीत है और जातीय ध्रुवीकरण की जीत है।
18 आईपीएस अफसरों का तबादला। Jharkhand में 18 आईपीएस अफसरों का तबादला हुआ है। Ranchi के सीनियर एसपी किशोर कौशल को जमशेदपुर एसएसपी बनाया गया है। वहीं चंदन कुमार सिन्हा को Ranchi एसएसपी की जिम्मेदारी दी गई है। बता दें, Jharkhand सरकार ने शुक्रवार की शाम एक साथ 18 आईपीएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। Ranchi एसएसपी कौशल किशोर को जमशेदपुर का एसएसपी बनाया गया। वहीं पोस्टिंग के लिए प्रतीक्षारत चंदन कुमार सिन्हा अब Ranchi के एसएसपी होंगे। Ranchi के सिटी एसपी को भी बदल दिया गया है। Ranchi city SP Shubhanshu Kumar Jain waiting for posting हो गए हैं। उनकी जगह नवप्रोन्नत राजकुमार मेहता को Ranchi का सिटी एसपी बनाया गया है। डुमरी उपचुनाव में जीत पर बोले सुप्रियो, लोकतंत्र की हुई जीत। जेएमएम के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने डुमरी उपचुनाव में झामुमो प्रत्याशी की जीत पर खुशी जताई है। उन्होंने जीत से उत्साहित होकर बीजेपी को इसी वर्ष लोकसभा चुनाव कराने की चुनौती दी है। उन्होंने कहा है कि डुमरी उपचुनाव में पार्टी की जीत धन बल पर लोकतंत्र की जीत है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार के कामकाज से संतुष्ट होकर जनता ने अपनी मुहर लगाई है। बता दें, डुमरी विधानसभा उपचुनाव में झामुमो प्रत्याशी बेबी देवी की जीत से उत्साहित झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने भाजपा को इसी वर्ष लोकसभा चुनाव कराने की चुनौती दी है। डुमरी में आजसू की नहीं, भाजपा की हुई हार। डुमरी में इंडिया गठबंधन की प्रत्याशी मंत्री बेबी देवी की जीत से गठबंधन की सभी पार्टियां उत्साहित हैं। कांग्रेस ने इसे इंडिया की जीत और बाबूलाल मरांडी की हार करार दिया है। पार्टी के प्रदेश महासचिव राकेश सिन्हा ने कहा है कि डुमरी की जनता ने भाजपा आजसू गठबंधन को नकार दिया है और इंडिया के पक्ष में फैसला सुनाया है। बता दें, डुमरी विधानसभा उपचुनाव में झामुमो प्रत्याशी बेबी देवी की सत्रह हजार से अधिक मतों से जीत की सूचना मिलते ही कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में पार्टी के प्रदेश महासचिव राकेश सिन्हा मीडिया से मुखातिब हुए। उन्होंने कहा है कि यह आजसू से ज़्यादा बाबूलाल मरांडी की हार है। उन्होंने कहा है कि बाबूलाल मरांडी का पौड़ा ही ठीक नहीं है। यही वजह है कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बनते ही उनके नेतृत्व में एनडीए की हार हो गई है। डुमरी जीत के लिए सीएम ने जनता को दिया धन्यवाद। डुमरी उपचुनाव में झामुमो की जीत के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जनता और गठबंधन के सभी नेताओं और कार्यकर्ताओं का आभार व्यक्त किया है। उन्होंने जनता से कहा है कि हमने बनाया है, हम ही संवारेंगे। बता दें, Jharkhand के डुमरी विधानसभा उपचुनाव में झामुमो प्रत्याशी बेबी देवी ने शानदार जीत दर्ज की है। इससे झामुमो के नेता और कार्यकर्ता काफ़ी उत्साहित हैं। कहीं आतिशबाजी की जा रही है तो कहीं ढोल नगाड़े बजाकर और मिठाइयाँ खिलाकर जश्न मनाया जा रहा है। बेबी देवी की शानदार जीत पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी जनता का आभार जताया है। उन्होंने कहा है कि हमने बनाया है और हम ही संवारेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोशल मीडिया पर इस जीत के लिए डुमरी विधानसभा की जनता और गठबंधन के समस्त नेताओं और कार्यकर्ताओं को धन्यवाद दिया है।
बिरसा मुंडा की प्रतिमा का किया गया लोकार्पण। राजधानी के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को सुंदर और विशाल बनाने के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी और जिला प्रशासन लगातार प्रयास कर रहा है। इसी को लेकर शुक्रवार भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा का लोकार्पण एयरपोर्ट पर किया गया। लोकार्पण कार्यक्रम में विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो सहित राज्यसभा सांसद, लोकसभा सांसद एवं कई पदाधिकारीगण मौजूद रहे। इसका निर्माण Jharkhand के कलाकार शिवम ने किया है। बता दें, राजधानी Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर सीसीएल की तरफ से भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा लगाई गई है। पहली अग्नि परीक्षा में बाबूलाल को लगा झटका। भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष पद संभालने के बाद डुमरी विधानसभा उपचुनाव में पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी की पहली अग्नि परीक्षा थी, जिसमें उन्हें झटका लगा है। मरांडी फिलहाल पार्टी की संकल्प यात्रा पर हैं। इस दौरान समय निकालकर उन्होंने डुमरी विधानसभा उपचुनाव के प्रचार अभियान में हिस्सा लिया है। मरांडी लगातार राज्य सरकार के खिलाफ मुखर हैं। बता दें, भ्रष्टाचार के मसले पर उन्होंने सरकार की घेराबंदी की है, लेकिन उपचुनाव का परिणाम आने के बाद उन्हें आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव के लिए नए सिरे से रणनीति बनानी होगी। लोकसभा चुनाव में सभी चौदह सीटों पर जीत हासिल करने का टास्क भाजपा आला कमान ने उन्हें सौंपा है। Jharkhand में नहीं चलेगी ओवैसी, इरफान अंसारी। जामताड़ा के कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा है कि हैदराबाद के असदुद्दीन ओवैसी Jharkhand में नहीं चलेंगे। डुमरी विधानसभा उपचुनाव के परिणाम ने यह साबित कर दिया है कि राज्य में झूठ, प्रचंड और भ्रम का सहारा लेकर राजनीति करने वालों के झांसे में जनता नहीं आने वाली। ओवैसी ने दावा किया था कि राज्य में मुसलमानों के लिए वे उच्च शिक्षा संस्थान खोलना चाहते हैं। वे जमीन दिलाने के लिए तैयार हैं। मुस्लिमों के हित में अगर वे काम करना चाहते हैं तो यह करके दिखाएं। इरफान ने कहा है कि डुमरी में जनता के जनादेश से स्पष्ट है कि अगले लोकसभा और विधानसभा चुनाव में भाजपा आजसू गठबंधन का सुपड़ा साफ हो जाएगा। हेमंत सोरेन का बढ़ा कद, अब और होंगे आक्रामक। डुमरी विधानसभा उपचुनाव में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा की जीत से राज्य में भाजपा विरोधी गठबंधन आईएनडीआईए का खाता खुला है। गठबंधन की नींव पड़ने के बाद पहली बार हुए उपचुनाव में ही जीत हासिल हुई है। डुमरी की जीत पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि डुमरी उपचुनाव की प्रचंड जीत के लिए डुमरी विधानसभा की जनता और गठबंधन के समस्त नेताओं और कार्यकर्ताओं को अनेकों अनेक धन्यवाद, आभार और जोहार। डुमरी की यह प्रचंड जीत 2024 का आगाज है। जनता ने ठान लिया है कि Jharkhand में सिर्फ जनतंत्र चलेगा, धनतंत्र नहीं। यहाँ सिर्फ और सिर्फ झारखंडियों की सरकार चलेगी। वहीं विरोधियों पर निशाना साधते हुए Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि भाजपा और आजसू के छल और अहंकार का अब Jharkhand से सुपड़ा साफ होना तय है।
जेएमएम ने भाजपा को दी चुनौती, इसी साल कराए लोकसभा चुनाव। डुमरी उपचुनाव में जीत के बाद Jharkhand मुक्ति मोर्चा में खुशी का लहर है। पार्टी दफ्तर पर जमकर जश्न मनाए जा रहे हैं। वहीं जीत से उत्साहित Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने भाजपा को खुली चुनौती दी है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि डुमरी के साथ पूरे देश में सात उपचुनाव हुए, जिसमें पाँच में भाजपा बुरी तरह से हार गई। भाजपा में हिम्मत है तो इसी साल लोकसभा का चुनाव कराए। Jharkhand के चौदह लोकसभा सीटों में से दस सीटों पर जमानत जब्त करा देंगे। उन्होंने कहा है कि उपचुनाव में भाजपा विरोधी गठबंधन का असर दिख गया है। डुमरी के पूरे चुनावी अभियान में बाबूलाल मरांडी और सुदेश महतो ने झूठ, प्रचंड और भ्रम की स्थिति पैदा की। जनता ने उन्हें पूरी तरह से खारिज कर दिया है। दस दिनों से कोमा में पुत्र, इलाज के लिए पिता घर घर भीख मांगने पर मजबूर। Jharkhand में गोमियो प्रखंड की होसीर पूर्वी पंचायत के चेलिया टांड गांव में बीते 28 अगस्त को घर की सीढ़ी से गिरने के बाद इलाज के दौरान 40 वर्षीय दिनेश केवट कोमा में चले गए। अब उनकी इलाज के लिए गरीब माता पिता और दिनेश का दिव्यांग पुत्र शिवा केवट घर घर भीख मांगने को मजबूर हो गए हैं। पिता बुक्का केवट व माता तारा देवी ने बताया है कि दिनेश मछली बेचकर परिवार की जीविका चलाता था। दस दिनों से बोकारो जनरल अस्पताल के आईसीयू वार्ड में भर्ती है। उन्होंने बताया है कि परिवार की सारी जमा पूंजी इलाज में खर्च हो चुकी है। नक्सलियों का आतंक, रिटायर्ड बीएसएफ जवान की हत्या। एक तरफ जिला प्रशासन पश्चिमी सिंहभूम में गुआ गोलीकांड के शहीद दिवस पर सीएम के आगमन की तैयारी में व्यस्त है, वहीं दूसरी तरफ जिले में नक्सलियों का खूनी खेल जारी है। बता दें, सीएम के पश्चिमी सिंहभूम आने से ठीक 12 घंटे पहले नक्सलियों ने एक और व्यक्ति की हत्या कर दी है। इस प्रकार माह भर में नक्सलियों ने अब तक छह ग्रामीणों को मार डाला है। नक्सलियों ने इस बार सेवानिवृत्त बीएसएफ के जवान की गोली मारकर हत्या की है। घटना गोइलकेरा थाना क्षेत्र के कदमाडीह पंचायत अंतर्गत काशी जोड़ा गांव की है। नक्सलियों ने सेवानिवृत्त बीएसएफ जवान सुखलाल पूर्ति के घर में घुसकर उन्हें गोली मारी है। इसके बाद शव को गोइलकेरा चाईबासा सड़क पर लाकर रख दिया है। बोकारो एयरपोर्ट नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो की टीम ने सुरक्षा का लिया जायजा। बोकारो एयरपोर्ट पर यात्रियों के आवागमन के दौरान सुरक्षा की जांच को लेकर शुक्रवार को नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो की टीम बोकारो एयरपोर्ट पहुंची। टीम के साथ एयरपोर्ट अथॉरिटी के डायरेक्टर अनिल कश्यप और बोकारो के एसपी भी मौजूद थे। एयरपोर्ट अथॉरिटी के डायरेक्टर अनिल कश्यप ने बताया है कि नागर विमानन सुरक्षा ब्यूरो की टीम सिक्योरिटी पॉइंट से संबंधित जांच की है। एयरपोर्ट की सुरक्षा को लेकर दो स्तर से जांच की जाती है।
Cm Hemant बोले, शहीदों के सपनों का बनाएंगे Jharkhand. Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने गुआ गोलीकांड की बरसी पर वीर शहीदों को नमन किया। उन्होंने कहा है कि अपने इन वीर शहीदों के सम्मान में आयोजित श्रद्धांजलि सभा में हम उनके बलिदान को याद कर रहे हैं। इस अवसर पर हम सभी अपने शहीदों, पूर्वजों और आंदोलनकारियों के आदर्श को आत्मसात करने और उनके सपनों का Jharkhand निर्माण का संकल्प ले। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को पश्चिमी सिंहभूम जिले के नोवामुंडी में गुआ गोलीकांड के शहीदों की स्मृति में आयोजित श्रद्धांजलि सभा सह परियोजनाओं का शिलान्यास, उद्घाटन एवं परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इस अवसर पर उन्होंने शहीद स्थल पर माल्यार्पण कर वीर शहीदों को श्रद्धांजलि दी है। धन्यवाद।